और भाई क्या हाल है, तो ये है Redmi K20 Pro and recently काफ़ी सारे लोगों का जो K20 Pro है वो लेटेस्ट MIUI 14.0.3 के xiaomi.u stable ROM को फ्लैश करने के बाद डेड हो गया था, हार्ट ब्रेक हो गया था। एंड जो मेन रीज़न था इसके बारे में वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, बट उससे पहले इस वीडियो में एक और टॉपिक के ऊपर बात होगी जो कि अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है रिपार्टीशन। जब आप कर लेते हो फोन को, स्पेशली K20 Pro को, तो उसको आप नॉर्मली जो है कैसे अपने पार्टीशन में चेंज कर सकते हो उसके बारे में भी बात होगी, क्योंकि ये भी भाई एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसके रिगार्डिंग मेरे को इतने कॉमेंट्स आए थे कि भाई इसके ऊपर प्लीज़ वीडियो बना दो, तो आज टाइम मिल गया, सोचा इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे एंड हार्ट ब्रेक वाले सीन के ऊपर भी थोड़ी बात करने की कोशिश करूंगा मैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो भाई प्लीज आप सब्सक्राइब कर सकते हो। पहले हम रिपार्टीशन से नॉर्मल पार्टीशन में कैसे जा सकते हैं, क्योंकि भाई एक्स्ट्रा जो आपका डेटा है ना इंटरनल स्टोरेज में से, वो आपका रिपार्टीशन में चला जाता है, तो उसको आप रिकवर कैसे करोगे। सबसे पहले किसी भी रोम के ऊपर हो, it doesn't matter, आपको बस हाँ यहाँ पर इस स्टेप में ना अपनी फास्ट बूट रोम को पीसी से फ्लैश करना ही पड़ेगा। सबसे पहले आपको मैं बता देता हूं, अगर आप ये स्टेप नहीं करते ना भाई और फास्ट बूट को डायरेक्टली कर दोगे और सोचोगे कि आपकी जो पार्टीशन है वो नॉर्मल हो जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। और आपकी जो डिवाइस है ना वो वैसे जो है फास्ट बूट के अंदर फ्लैश हो जाएगा, बट उसके बाद वो फास्ट बूट मोड के ऊपर ही यहाँ पे जो है स्टक हो जाएगा। और रिकवरी वगैरह वैसे आप फ्लैश करके उसको रिकवर कर सकते हो, बट हाँ उसके बाद आपका जो पार्टीशन है वो फिर से रिपार्टीशन ही रहेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको मैं ना जिप्स दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो अपने अकॉर्डिंगली लाइक मेरे पास वन ट्वेंटी एट जीबी वेरिएंट है K20 Pro का, अगर आपके पास टू फिफ्टी सिक्स है या फिर फाइव वन टू जीबी का है तो आप कोई भी ट्राई कर सकते हो। तीनों में से तीनों का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के अंदर मिलेगा, वहां से डाउनलोड करना, सेव करना फोन में, और डायरेक्टली आपको जाना है अपने कस्टम रिकवरी के ऊपर। अब जब आप रिकवरी के अंदर आ जाओगे तो भाई यहाँ पे कोई चीज मैटर नहीं करती, लाइक आपने MIUI flash कर रखी है, AOSP रोम पहले फ्लैश कर रखी है, जिसके अंदर आपने स्टिल आपका जो डिवाइस है वो रिपार्टीशन है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। बट हाँ अपना डेटा वगैरह बैकअप कर लेना, क्योंकि इस स्टेप के बाद आपको डेटा फॉर्मेट करना होगा एंड फास्ट बूट रोम को फ्लैश करना होगा। तो सिंपली आपको करना क्या है, जहां भी आपने उन जिप्स में से जो भी आपके लिए कंपेटेबल है डिवाइस के, वो आप यहाँ पर फ्लैश कर दो। लाइक मेरे लिए वन ट्वेंटी एट जीबी वाला कंपेटेबल है तो मैं इसको फ्लैश करूंगा। अब फ्लैश हो गया, उसके बाद आपको वाइप में आना है, यहाँ पे फॉर्मेट डेटा करना है और येस टाइप करके फॉर्मेट डेटा कर देना। उसके बाद डायरेक्टली अपने फ़ोन को फास्ट बूट मोड के साथ जो है फास्ट बूट मोड में स्विच कर लेना एंड अपनी जो फास्ट बूट रोम है ना मी फ्लैश टूल से उसको फ्लैश कर लेना, और आपका जो डिवाइस है ना वो उस रोम को बूट भी करेगा, उसमें प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो ये आपको सिंपल मेथड मिल जाता है अपने फ़ोन के अंदर जो है नॉर्मल मोड के ऊपर स्विच करने का, या फिर आप बोल सकते हो अपने फ़ोन को रिपार्टीशन से नॉर्मल में कन्वर्ट करने का एक ये मेथड आपको मिलता है जो कि ईजी है, बट हाँ इसमें फॉर्मेट डेटा जरूर करना पड़ेगा। तो ये आपको कुछ स्टेप्स देखने को मिलते हैं। अब भाई दूसरे टॉपिक के ऊपर आएंगे जो कि है हार्ड ब्रिक के रिगार्डिंग और ये सीरियस इशू है। अब अराउंड नाइन दिन पहले मैंने यहाँ पर जो है ये रोम का रिव्यू किया था K20 Pro के लिए, जो कि MIUI 14.0.3 के ऊपर बेस्ड थी। और इसमें ना भाई आपका जो ऑफलाइन चार्जिंग था वो फिक्स था और जो रोम थी ना वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल मेरे को लगी थी, एक्सपीरियंस मेरा काफ़ी बेटर था। अब इसके साथ तो कोई इशू लोगों को नहीं आया, बट उसके साथ ना एक और नया अपडेट आ गया था। इसके दो वेरिएंट्स आए थे, एक तो चाइना वाला और ये एक आपको प्योर EU यानी कि xiaomi.eu based देखने को मिलता है। ये मैंने अराउंड छह दिन पहले इसका वीडियो अपलोड किया था। तो दोनों को मैंने जो है टेस्ट किया अपने फोन के अंदर, तो मेरे को हार्ड ब्रेकिंग का इशू नहीं मिला। बट अगर आप ये दो वीडियोस देख रहे हो ना, इन लोगों का भाई पता क्या कहना है, इन्होंने जब रोम को फ्लैश किया ना xiaomi.eu based को, तो उनका फोन भाई बूट नहीं कर रहा था, ना तो फास्ट बूट में, ना चार्ज हो रहा था और ना ही रिकवरी ओपन हो रही थी, यानी कि उनका जो डिवाइस था वो हार्ड ब्रेक हो गया था। अब अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ हो तो भाई उसके लिए मैं सॉरी बोलता हूं, क्योंकि भाई मेरा भी एक जो है इसमें हिस्सा आप बोल सकते हो इस चीज को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि यूट्यूब वीडियोस के थ्रू रिव्यूज आप देखते हो, देन उसके साथ आप उसको जो है जज करते हो रोम को मेरे रिव्यूज के अकॉर्डिंग, देन आप उसको फ्लैश करते हो। बट मैं आपको एक चीज बता देता हूं, मैंने इस बार जो लिंक्स थे ना वो अपने टेलीग्राम चैनल के अंदर ऐड किए थे, और वहां पे अब प्रॉब्लम क्या थी, जब लोग आ रहे थे, ज्वाइन हो रहे थे टेलीग्राम चैनल में, तो वहां पे जो लिंक्स थे ना ओल्ड वाली Files के जो मैंने फ्लैश की थी जिससे मेरा डिवाइस हार्ड ब्रेक नहीं हुआ था, वो ना भाई रिमूव हो जा रहे थे। जो ओनर था, जो डेवलपर था, उसने रिमूव कर दिए। एंड पता नहीं कुछ कोडिंग वगैरह में इशू था, मेरे को नहीं पता भाई एक्चुअल रीजन क्या था यहाँ पे, बट उसमें ना उन्होंने यहाँ पर भाई मॉडिफिकेशन की एंड रोम्स को री अपलोड किया। अब जब लोग मेरे को बोल रहे थे कि भाई आपका जो लिंक है वो काम नहीं कर रहा था, तो मेरे को चेक करना पड़ता था, उसके बाद फिर से उसी टेलीग्राम चैनल के अंदर जाना पड़ता था जहां वो लिंक पोस्टेड था, उसके बाद उसको फिर से अपने टेलीग्राम चैनल की पोस्ट के अंदर एडिट मेरे को करना पड़ता था। तो इतना काम मैंने अराउंड पांच से छह बार इसको जो एडिट किया, ताकि एटलीस्ट जो लोग यहाँ पे डाउनलोड कर रहे हैं उसको इशू ना आए भाई डाउनलोड करने में। तो इसीलिए मैंने जो लिंक्स थे वो टेलीग्राम चैनल के अंदर ही ऐड कर दिए इस बार, ताकि थोड़ा मेरे को आसानी हो, क्योंकि भाई जो लिंक्स है ना वो ओनर या फिर जो डेवलपर होता है मेरे को नहीं पता कि कब यहाँ पे चेंज कर दे। तो ये सबसे बड़ा इशू रहता है रोम्स के लिंक्स के रिगार्डिंग, जो कि पोर्टेड रोम्स होती हैं बेसिकली। और बाकी ऑफिशियल्स के अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं मिलती। अब उन्हीं अपडेट्स में से भाई उसने जो डेवलपर है उसने पता नहीं क्या कुछ मॉडिफिकेशन की और जो रोम थी ना उसके अंदर भाई मॉडिफिकेशन करके उसको अपलोड कर दिया। एंड जब लोगों ने तीन चार दिन बाद जब मेरा रिव्यू आया था, उसके बाद मैंने जब मॉडिफाइड लिंक को यहाँ पर पेस्ट किया और उसको डाउनलोड करके लोगों ने जब यहाँ पे फ्लैश किया ना, तो उनका हार्ड ब्रेक होने लग गया। अब जब उनके सपोर्ट ग्रुप के अंदर लोगों ने रिपोर्ट करना जो है स्टार्ट किया, तो भाई उस बंदे ने यहाँ पे जो अपना टेलीग्राम चैनल वगैरह या फिर जो आईडी थी ना वो यहाँ पे डिलीट कर दी। कुछ दिन के लिए भाई साहब अरेस्ट पे चले गए एंड उसके बाद आए और फिर से एक नया रोम बना दिया और जिसमें ना उन्होंने कुछ नए मॉडिफिकेशन वगैरह कर दिया और वो हार्ड ब्रेक नहीं करता। तो ये बेसिकली इसका टेलीग्राम चैनल या फिर आप इसको बोल सकते हो वो चीज़ है, यहाँ पे आपको इसके लिंक्स मिल जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो कि इन्होंने लिखा है कि ओल्ड वर्जन है ना उनको आप डिलीट कर दो, लोगों को बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ब्रिक का इशू है। और यहाँ पे आपको न्यू वर्जन मिल जाएंगे जिसमें note dot E X फ़ाइल के अंदर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। और किसी भाई साहब ने इसको जो है फ्लैश भी कर रखा है, जो लेटेस्ट अपडेट आया है, और इसके अंदर इसका फोन वगैरह बूट कर रखा होगा मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि यहाँ पे लिखा है बूटेड सक्सेसफुली। मैंने इसको वीडियो को वगैरह नहीं देखा, बट हाँ ये कुछ इश्यूज थे भाई। अब इसमें आप जो है ये चीज कर सकते हो, अगर आपका डिवाइस हार्ड ब्रिक हो गया ना, तो मैं एक आपको जो है आगे से नॉर्मली भी बता देता हूँ आपके जनरल नॉलेज के लिए। अगर आपका हार्ड ब्रेक भी हो जाता है ना तो टेंशन मत लो, आप मी सर्विस सेंटर में जाओ और वहां पे उनको बोलो कि आपको जो डिवाइस है ना वो ईडीएल मोड से फ्लैश करवाना है। अराउंड भाई मैंने चार पांच साल पहले अपना Redmi Note 7 Pro यहाँ पे हार्ड ब्रेक कर लिया था, सेम इशू से कर्नल वगैरह फ्लैश कर लिया था गलत, तो उसकी वजह से मेरा हार्ड ब्रेक हो गया एंड मेरे को ईडीएल मोड से फ्लैश करवाना था। अब वहां पे सर्विस चार्जेस थे अराउंड वन फिफ्टी रुपीज के आसपास, बट अगर अब अगर आप देखोगे ना तो अराउंड में भी ये हो सकता है थ्री या फिर फोर हंड्रेड के आसपास आपसे चार्ज करेंगे। तो आप जो है डायरेक्टली जाके उनको बोलो कि मेरा जो फोन है उसको ईडीएल मोड में फ्लैश करके दो, मेरी जो फास्ट बूट रोम होती है बेसिकली ईडीएल से थोड़ा जो है ऑथोराइजेशन का इशू रहता है, नॉर्मल हम फ्लैश नहीं कर सकते, तो उनको बोलो कि ईडीएल से फ्लैश कर दो और आपका जो डिवाइस है वो रिवाइव हो जाएगा। हाँ भाई इस प्रोसेस में थोड़ा आपको इशू जरूर आएगा, यानी कि आपको सर्विस सेंटर जाना होगा, बट हाँ अब क्या कर सकते हैं, जब डिवाइस को रिवाइव करवाना हो या फिर ठीक करवाना हो तो ये चीज तो करनी पड़ेगी, और उसमें मैं भी अब कुछ नहीं कर सकता क्योंकि भाई आपका डिवाइस हार्ड ब्रिक हुआ है। एंड नॉर्मली अगर आपका सॉफ्ट ब्रिक हो तो भाई आपको ट्यूटोरियल्स मिल जाते हैं यूट्यूब के ऊपर, या फिर मैं भी हेल्प कर सकता हूँ, बट हार्ड ब्रिक में आपके लिए कोई भी यूट्यूबर या फिर कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो आपकी हेल्प कर सके, और जो करेगा भी वो आपको डायरेक्टली रिमोटली एक्सेस करेगा एंड उसके बाद आपको यहाँ पर जो है सोल्यूशन प्रोवाइड करेगा। एंड वो भाई सर्विस चार्ज वगैरह भी लेंगे जो कि एटलीस्ट मी सर्विस सेंटर से तो ज्यादा ही रहने वाले हैं। तो आप सर्विस सेंटर जाओ और ईडीएल से अपने डिवाइस को फ्लैश करवा सकते हो। और अगर आपको यहाँ पर कोई इशू आता है ना तो आप जो है कमेंट कर सकते हो, उसके बाद भी कोई आपकी क्वेरी है तो। ये सब सारा सीन था हार्ड ब्रिक का। आ, मेरा डिवाइस अभी तक हार्ड ब्रिक नहीं हुआ, ये काफी अच्छे से काम कर रहा है और मैंने दोनों रोम्स को फ्लैश कर लिया था। एंड अभी मोस्ट प्रोबेबली मेरे पास वो लिंक्स भी होंगे, बेसिकली जो Files हैं वो मेरे फोन के अंदर भी स्टोर्ड होंगी, बट मैं उनको भी फ्लैश नहीं करूंगा। और नेक्स्ट देख लेंगे कि अगर उसका रिव्यू करना है या फिर नहीं। बट हाँ और भी काफ़ी सारी रोम्स है भाई, उनको भी हम जो है कंसीडर कर सकते हैं जिनमें हार्ड ब्रेक का अभी तक कोई इशू नहीं आया। ये फर्स्ट सीन था Redmi K20 Pro के अंदर इतनों सालों में, जो कि थोड़ा वियर्ड था मेरे लिए भी। That's all for this video भाई, आपके क्या थॉट्स हैं कॉमेंट्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।